आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं synonyms MCQ exercise, यानी कि इस वीडियो में हम लोग देखेंगे synonyms के बहुविकल्पी प्रश्नों को। सभी प्रश्न में चार विकल्प दिया हुआ है और इसमें से एक विकल्प आपको सही है, यानी कि सही synonyms वर्ड का कौन सा है वही आपको चुनना है, वही बताना है आपको। और आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा कि आपका कितना स्कोर लास्ट में रहा, ठीक है। तो देखिए पहला मेरा क्वेश्चन है, what is the synonyms of complete, यानी जो कंप्लीट वर्ड है, कंप्लीट का मतलब होता है पूरा करना, तो इसका आपको synonyms बताना है। पहला ऑप्शन है ए में होल, बी में हेल्प, सी में एनिमी और डी में ऑलवेज। तो देखिए होल मतलब होता है पूरा और कंप्लीट मतलब होता है पूरा, तो आपका पहला का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, होल। दूसरा ऑप्शन है मेरा, दूसरा जो प्रश्न है, what is the synonyms of allow, यानी कि अलाउ जो वर्ड है इसका आपको synonyms बताना है इस चार विकल्प में से। पहला ऑप्शन है परमिट, दूसरा cheerful, C happy, D hate. यानी कि परमिट, परमिट का मतलब ही होता है अनुमति देना, अलाउ मतलब, अलाउ का मतलब ही होता है अनुमति देना, ठीक है। चलिए तीसरा जो प्रश्न है मेरा, तीसरा है what is the synonyms of aid. Aid का मतलब होता है सहायता, तो इसमें आपका देख लीजिए चार विकल्प दिया हुआ, पहला में है हॉस्पिटल, बी में है मैन, सी में डकैत, तो आपका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा डी, यानी हेल्प। हेल्प मतलब ही होता है सहायता, सहायता करना भी होता है और इसका मतलब एड मतलब सहायता, सहायता करना दोनों होता है, ठीक है। चलिए चार नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चार नंबर क्वेश्चन है what is the synonyms of actual. Actual का मतलब होता है रियल, यानी वास्तव में, ठीक है। तो इसमें आपको देख लीजिए, मैंने तो बता दिया इसका आंसर ही, तो इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा डी, रियल। रियल मतलब होता है वास्तव में और एक्चुअल का मतलब होता है वास्तव में, बोलते हैं ना वास्तव में ये बात, उस तरह से इसका मतलब ये होता है। चलिए पाँच नंबर देखिए question, what is the synonyms of enemy. Enemy का मतलब होता है शत्रु यानी दुश्मन, तो इसमें आपका करेक्ट क्या आंसर हो जाएगा। पहला में दिया है ओमेन, बी में रिस्क, सी में पेयर, फो, इसको फो बोलते हैं, तो यही होगा आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पाँच का डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फो। फो मतलब होता है दुश्मन या शत्रु, इसको बोलते हैं हम लोग। चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं, what is the synonyms of ever. Ever मतलब होता है हमेशा, एनोनिम्स इसका क्या होगा, synonyms ऑलवेज होगा, ऑलवेज, ऑलवेज मतलब होता है हमेशा और एवर मतलब ही होता है हमेशा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं सात number question, what is the synonyms of dim. Dim का मतलब होता है धुंधला, जैसे कोई प्रकाश होता है डिम, उसको बोलते हैं मध्यम जल रहा है, डिम जल रहा है, यानी धुंधला होता है। तो इसमें आपका क्या होगा, वाटर तो होगा नहीं, डिनर तो होगा नहीं, डियर तो होगा नहीं, फेंट होगा, F A I N T, faint. Faint मतलब होता है धुंधला, ठीक है। जो डिम का मतलब होता है उसका synonyms यही होगा, synonyms यानी कि। अगला हम लोगों का है what is the synonyms of hear. Hear मतलब होता है सुनना, H E A R, hear मतलब होता है सुनना, और लिसन मतलब क्या होता है, L E L I S T E N, listen मतलब होता है सुनना, तो इसका आपका synonyms क्या हो जाएगा? लिसन। हियर का हो जाएगा लिसन, यानी बी ऑप्शन करेक्ट है। नाइन नंबर क्वेश्चन का देखिए, what is the synonyms of forest. Forest का मतलब होता है जंगल। फॉरेस्ट का मतलब क्या होता है? जंगल होता है, ठीक है। तो इसमें आपका क्या होगा? फॉरेस्ट आर्म तो होगा नहीं, एनिमी होगा नहीं, वुड मतलब लकड़ी होता है, आपका क्या हो जाएगा? जंगल हो जाएगा ये, क्योंकि जंगल को भी जंगल बोलते हैं और फॉरेस्ट मतलब ही जंगल होता है आपका। चलिए टेन नंबर क्वेश्चन है आपका, what is the synonyms of final, यानी फाइनल जो वर्ड है इसका synonyms क्या होगा? फाइनल मतलब होता है अंतिम, ठीक है, और लास्ट मतलब ये होता है अंतिम, ठीक है, लास्ट मतलब क्या होता है? अंतिम। तो इसका ऑप्शन करेक्ट बी हो जाएगा, यानी फाइनल का synonyms क्या हो जाएगा? लास्ट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।